नई संभावनाएं खुलेगी मैं करनाटका के युवाओं से भी आवाहन करता हूँ टेक्नलोजी को फिल में आपको जो महारत हासिल है उसे रक्षाक्षेत्र में देश की ताकत बनाईए आप इन अवस्वरों से जादा से जादा जुड़ेंगे तो डिफेंस में नई इनोवेशन्स का रास्ता खुलेगा साथ क्यों जब कोई देश नई सोच नई एप्रोच के साथ आगे बढ़ता है तो उसकी व्यवस्ताएं भी नई सोच के हिसाब से ड़नने लगती है एरो इंडिया का यह आयोजन आज नई भारत की नई एप्रोच को भी रिफ्लक करता है एक समय था जब इस इसे केवल एक शो या एक प्रकार से सेल्प टू इंडिया की एक विंडो भर माना जाता था बीते वर्षों में देश ने इसे इस परसेप्शन को भी बढ़ला है आज एरो इंडिया केवल एक शो नहीं है यह इंडिया की स्ट्रेंथ भी है आज यह इंडियन दीफेंस इनंडिस्री के स्कोप को भी फोकस करता और self confidence को भी focus करता है ऐसा इसलिए क्योंकि आज दुनिया की defense कपलियों के लिए भारत के वल एक market ही नहीं है भारत आज एक potential defense partner भी है ये partnership उन देशों के साथ भी है जो defense sector में काफी आगे है जो देश अपनी रक्षा जरुरतों के लिए एक भरोसे बन साथी तलास रहे भारत उनके लिए भी एक बहतर partner बनकर आज उभर रहा है हमारी technology इन देशों के लिए cost effective भी है और credible भी है हमारी यहां best innovation भी बिलेगा और honest intent भी आपके सामने मौजूद है साथियों हमारी यहां कहा जाता है प्रत्यक्षम किम प्रमानम अर्थात प्रत्यक्ष को प्रमान की आवशक्ता नहीं होती आज भारत के संभावनाओं का भारत के सामर्थ का प्रमान हमारी सफलताएं दे रही है आज आकास में गर्जना करते तेजस fighter planes मेकिन इंडिया के सामर्थ का प्रमान है आज हिंद मासागर में मुस्तेज aircraft carrier INS विक्रान मेकिन इंडिया के विस्तार का प्रमान है गुजरात के ब्रदा में C-295 की manufacturing facility हो या तुमकुर में HL के helicopter needed हो ये आत्मंदिर भर भारत का वो बढ़ता सामर्थ है जिसने भारत के साथ साथ विश्व के लिए नए विकल्प और बहतर आउसर जुड़े है साथियो 21 सदी का नया भारत अब ना कोई मोका खोएगा और ना ही अपनी महनत में कोई कमी रखेगा हम कमर कस चुके हैं हम reforms का रास्ते पर हर सेक्टर में revolution ला रहे हैं जो देश दसकों से सबसे बड़ा defense importer था वो अब दुनिया के 75 देशों को defense equipment एक्सपोर्ट कर रहा है बीते पांच वर्सों में देश का निर्यात छे गुना बड़ा है 2021-22 में हमने अब तक के record पंदरा वन कोईंट फाइव बिलियन डॉलर से ज़्यादा के export को उस आंकड़ों को हमने पार कर लिया है friends आप भी जानते हैं कि defense एक ऐसा शेतर है जिसकी technology को जिसकी market को और जिसके business को सबसे complicated मना जाता है इसके बावजुद भारत ने बीते 8-9 साल के भीतर भीतर अपने हाँ defense sector का कल कर दिया है इसलिए हम इसे अभी केवल एक शरुवात मानते हैं हमारा लक्ष है कि 2024-25 तक हम export के इस आंकड़े को देड़ बिलियन से बढ़ा कर 5 बिलियन डॉलर तक ले जाएंगे इस दोरान कियेगे प्रयास भारत के लिए एक launch pad की तरह काम करेंगे अब यहां से भारत दुनिया के सब्चे बड़ा defense manufacturing देशों में शामिल होने के लिए तेजी से कदम बढ़ाएगा और इसमें हमारे private sector और even शर्स की महत्वप्र भूमिका रहने वाली है आज मैं भारत के private sector से आवान करूँगा कि जादा से जादा भारत के defense sector में invest करें भारत में defense sector में आपका हर investment भारत के अलावा दुनिया के अनेक देशों में एक प्रकार थे आपका व्यापार कारोबार के नए रास्ते बनाएगा नए संभावनाए नए अवसर सामने है भारत का private sector को इस समय को जाने नहीं देना चाहिए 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 अमरित काल का भारत एक fighter pilot के तरह आगे बढ़ रहा है सा देश जिससे उचाहिया छुने से डर नहीं लगता जो सबसे उची उडान भरना के लिए उत्साहित है आज का भारत तेज सोचता है दूर की सोचता है और तुरंट फैसले लेता है ठीक वैसे ही जैसे आकास से उडान भरने वाला एक fighter pilot करता है और सबसे महत्वण बाद भारत की रप्तार चाहे चितनी तेज हो चाहे वो कितनी भी उचाई पर क्यों न हो वो हमेशा अपनी जड़ों से जुड़ा रहता है उसे हमेशा ground situation की जानकारी रहती है यही तो हमारे pilot भी करते हैं Aero India की गगन बेदी गर्जना में भी भारत के reform, perform और transport की गुंज है आज भारत में जैसी निरनायक सरकार है, जैसी स्थाई नितियां है नितियों में जैसी साप नियत है, वो अभुत्पुर्व है हर सक्ट इंवेस्टर को भारत में बने इस supportive माहोल का खूब लाब उठाना चाहिए आप भी देख रहे हैं कि ease of doing business के जिशा में भारत में किये रिफॉर्म की चरदा आज पूरी दुनिया में हो रही है हमने global investment और union innovation के अनुकुल माहोल बनाने के लिए हमने कई कदम उठाए है भारत के defense sector में foreign direct investments को मंजूरी देने के नियमों को आसान बनाया गया है अब कई sector में